नमस्कार एंड वेलकम फ्रेंड्स। बहुत दिनों से class 11th की डिमांड आ रही थी कि सर MCQs 10th के आ रहे हैं, 12th के आ रहे हैं, हमारे कहाँ गए। तो अब फाइनली हम बात करेंगे MCQs की class 11th के लिए। तो आइए शुरू करते हैं बेहतरीन चैप्टर के साथ। खुशवंत सिंह ने लिखा है the portrait of a lady. Thumbnail को देख के बहुत लोग सोच रहे थे यार ये portrait of a lady बोला और पोर्ट्रेट तो जेंट्स का है। तो भाई ये है खुशवंत सिंह जी, जिन्होंने एक लेडी, और लेडी कोई और नहीं, अपनी दादी के बारे में बहुत कुछ लिखा है। यहाँ पोर्ट्रेट का मतलब है कैरेक्टर स्केच। सो बेसिकली ये कैरेक्टर स्केच है खुशवंत सिंह की दादी माँ का। बेसिकली ये चैप्टर मैंने समझाया हुआ है, आप ज़रूर उसकी वीडियो देख सकते हैं। हम बात करते हैं MCQs की। सबसे पहला MCQ, who is the author of the portrait of a lady. तो बेशक मैंने आपको जवाब दे दिया, पर फिर भी आपके पास वक्त है 10 सेकंड का, जवाब दीजिए। स्टार्ट। और सही जवाब, जैसा कि मैंने आपको कहा था, खुशवंत सिंह है इसका सही जवाब। और ये इनकी इमेज है खुशवंत सिंह जी की। आदरणीय कलाम साहब इनको एक पुरस्कार दे रहे हैं। माँ, बहन, दादी या बेटी, बताइए। और सही जवाब है सी, ग्रैंड मदर, दादी माँ। तो पंजाब में रहने वाली दादी माँ खुशवंत सिंह जी की, वो हमारी मेन कैरेक्टर हैं और आपको मार्क्स भी दिलाएंगी जो सी यानी तीसरा। How did grandmother in the portrait hung on the grandfather, sorry, how did the grandfather in the portrait hung on the wall look like? जो दादाजी थे उस तस्वीर में जो दीवार पे लटकी हुई है, कैसे दिखते हैं वो दादाजी? पहला, बुजुर्ग दिखते हैं। ओल्ड मतलब पुराना नहीं बोलेंगे, ओल्ड मतलब बुजुर्ग। बुजुर्ग दिखते हैं, सफ़ेद दाढ़ी है, बड़ी सी पगड़ी है। बी, पतले दुबले से रिंकल वाला चेहरा। सी, जवान, हैंडसम और बहुत ही हट्टे कट्टे। और डी, पुराने और वेल बिल्ट, यानी पुराने सॉरी बुजुर्ग और बहुत अच्छे कद काठी वाले। बताइए। और सही जवाब, जैसा कि आप सबने सही सोचा है, option A, old long white beard worn big turban. एक बड़ी सी पग है यानी पगड़ी है, सफ़ेद दाढ़ी है और बुजुर्ग हैं यार, बुजुर्ग होंगे तभी तो दादाजी हैं, जवानी की नहीं बुढ़ापे की तस्वीर है। How did the grandmother look, हमारी दादी कैसी दिखती हैं? बुजुर्ग, थोड़ी सी फैट यानी थोड़ी सी आ, मोटी, और अच्छी हाइट है उनकी, लंबी हैं। बी लंबी हैं, थोड़ी सी मोटी और हल्की सी झुकी हुई हैं। तीसरा old short slightly bent and fat, बुजुर्ग भी हैं, हाइट में कम भी हैं, थोड़ी सी झुकी हुई भी हैं और मोटी भी हैं। और डी हल्की सी झुकी हुई और मोटी हैं। बताइए। और सही जवाब आपके सामने है, बुजुर्ग हैं, छोटी हैं, झुकी हुई भी हैं और फैट हैं। समझना, बुजुर्ग हैं, ठीक है, ऐसी शॉर्ट हाइटेड हैं, कम हाइट है, झुकी हुई हैं इस तरीके, इतनी नहीं मतलब थोड़ी झुकी हुई है तो ज़्यादा झुका दिया मैंने, और थोड़ी सी गोलू मोलू सी है, मोटी सी हैं, पतली नहीं है, ठीक है भाई। अरे आलू दे पराठे, ठीक है, और मक्खन वैसी वाली है, मतलब पंजाबी है ऑफकोर्स। चलिए जी पांचवा, when did the author's parents leave him with his grandmother? Author के माँ बाप ने उसे, उन्हें, सॉरी, ऑदर को कब छोड़ा था दादी के पास? When he was a kid, जब वो एक छोटा सा बच्चा था, लड़का था बेसिकली, बच्चा आप कह सकते हो, किड मतलब आप कह सकते हो फर्स्ट क्लास से एट्थ क्लास के बीच का। इन्फेंट आपका हो गया यार बहुत छोटा, ये आपका न्यू बोर्न बेबी होता है। टीनेजर आप सबको पता होगा तेरह साल से अठारह साल के बीच की जो उम्र होती है। डी होता है जब वो फेल हो गया और एक टीनेजर बन गया, मतलब एग्जाम में फेल हो गया और बाद में उनकी उम्र हो गई थी तेरह चौदह साल। बताइए। और सही जवाब है when he was a kid, A मतलब जब वो एक लड़का थे, किड थे, मतलब तेरह साल के नहीं थे ऑफकोर्स, थोड़े छोटे ही थे और एकदम नवजात शिशु भी नहीं थे, बचपन था बेसिकली, आप कह सकते हो वही फर्स्ट क्लास से फिफ्थ क्लास के बीच में, तेरह साल की उम्र से भी पहले ही उनको छोड़ के जो माँ बाप है वो शहर चले गए थे। ऑफकोर्स कहानी में आपने पढ़ा होगा कि बाद में बुला लिया था। So which animal did the grandmother use to feed in the village? तो जब गाँव में थे ये, जो गाँव की ज़िंदगी जब इनकी थी, तो दादी माँ किस जानवर को खिलाया करती थी? कुत्तों को, गाय को, जानवर की जगह स्पैरोस यानी पंछियों को, चिड़ियाओं को, या फिर बिल्लियों को? बताइए। तो सही जवाब आपके सामने है डॉग्स, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। जिस तरीके से डॉग को दादी माँ खिलाया करती थी, कब खिलाती थी इसको देखने के लिए पूरा चैप्टर समझो, लिंक डिस्क्रिप्शन में तो मैं नहीं दे रहा हूँ, आप आराम से इसको सर्च कर लेना हमारे चैनल पे, प्लेलिस्ट में ऑफ कोर्स आपको लास्ट में दे दूंगा।
What did the author eat for breakfast? Breakfast के समय ऑदर को क्या मिलता था? थिक एंड स्टेल चपाती, यानी बासी और मोटी सी चपाती, उस पर थोड़ा सा मक्खन और शक्कर। बी मोटी सी चपाती, यहाँ ब्रेड का मतलब है चपाती ऑफ कोर्स, मोटी सी चपाती और मक्खन। उपमा, अयो उपमा, और कड़ी और not kadhi sorry, rice and curd, चावल और दही। दही से कड़ी बनती है तो मुझे कड़ी याद आ गई, दही और कड़ी। स्टार्ट। और सही जवाब ये है ऑप्शन ए, मोटी सी बासी चपाती, मतलब रात की समझो चपाती बनी हुई है, थोड़ा सा उस पर मक्खन लगाया, शक्कर डाली और खा लिया। टेस्टी होगा, हेल्दी तो है नहीं बिल्कुल, लग तो नहीं रहा हेल्दी। आठवां, why would grandmother accompany the author to his school? यार दादी स्कूल क्यों जाती थी, क्यों जाती थी? पहला, नज़र रखने के लिए पोते पे, अपने ऑदर पे, हमारे खुशवंत जी पे। B, to wait for him to take him back to home, इंतज़ार करती थी कि मेरा बच्चा, मेरा पोता घर चलेगा। सी, इसीलिए कि एक मंदिर था स्कूल से जुड़ा हुआ जहां वो बैठती थी। डी, गांव वालों से मिलने। बताइए। और सही जवाब है सी। देखो एक मंदिर था स्कूल से जुड़ा हुआ, तो जैसे ये स्कूल है और ये बगल में मंदिर है, इतना अच्छा नहीं था ऑफ कोर्स, पर मंदिर है या गुरुद्वारा होगा, तो उधर वो बैठ जाती थी। तो इससे क्या होता था, दोनों गए, उसने भाई साहब किताबें पढ़ ली, ऑदर ने हमारे, उस समय बच्चे थे तो मैं उसने बोल रहा हूँ, उन्होंने किताबें पढ़ ली और इन्होंने अपना कुछ और काम किया। वो क्या काम किया उसका अगला एमसीक्यू बन जाएगा आगे चल के। चलिए जी, अब जो ऑदर्स के पेरेंट्स थे वो कहाँ थे? जब ये लोग गांव में थे, हमारा ऑदर पोते और उनकी दादी जी, तो उनके माँ बाप कहाँ थे? अब्रॉड, विदेश में थे, शहर में थे, किसी दूसरे गांव में थे, या फिर किसी दूसरे राज्य में थे? बताइए। और सही जवाब ये रहा, एक दूसरे शहर में थे। दूसरे क्या, शहर में थे। तो ऑदर थे गांव में, आहा, ये लोग थे शहर में। और आगे आपको पता ही है कहानी में क्या हुआ था। What would be the grandmother, uh, what would the grandmother do in the temple on a daily basis? तो आखिर दादी मंदिर में क्या करती थी? ऑदर तो स्कूल में पढ़ाई करते थे, होमवर्क करते होंगे, पिटते होंगे, जो भी करते होंगे स्कूल में। दादी क्या करती थी मंदिर में बैठ के? मेडिटेशन करती थी, ध्यान करती थी, ओम स्क्रिप्चर्स पढ़ती थी, ऑफ कोर्स पंजाबी हैं तो गुरबाणी पढ़ती होंगी, गुरु ग्रंथ साहिब पढ़ती होंगी, शायद सुखमनी पढ़ती होंगी, या जो भी स्क्रिप्चर्स होते हैं पंजाबी के शायद वो पढ़ती होंगी। सिंग रिलीजियस प्रेयर्स, भजन गाती होंगी, ठीक है, गुरबाणी गाती होंगी या हिंदी में भजन गाती होंगी। Teach other kids religious prayers, या दूसरे बच्चों को रिलीजियस प्रेयर्स सिखाती थी, धार्मिक चीज़ें सिखाती थी, धार्मिक गीत भजन ये सब सिखाती थी। बताइए। और सही जवाब है रीड स्क्रिप्चर्स। तो इस तरीके से हो सकता है दादी बैठती हों गुरुद्वारे में या मंदिर में और स्क्रिप्चर्स पढ़ती थी, जो भी स्क्रिप्चर्स वो पढ़ती हों। What was the turning point of the friendship between grandmother and the author? Author और दादी, इनकी जो दोस्ती है, यहाँ दोस्ती क्यों भाई यार, इतनी अच्छी साठगांठ है, पूरी ज़िंदगी साथ में बीत रही है बचपन में, तो क्या एक टर्निंग पॉइंट था? किसने वक्त बदल दिए, हालात बदल दिए, जज्बात बदल दिए, क्या था ऐसा जिसने ये सब कुछ बदल दिया? पहला, ऑदर एक एडल्ट बन गए, अठारह साल से बड़े हो गए। दूसरा, वो दोनों शहर चले गए क्योंकि ऑदर के पेरेंट्स ने बुलाया। तीसरा, जब ऑदर उनको छोड़ के शहर चले गए, मतलब दादी को गांव छोड़ के शहर चले गए, या फिर जब उन्होंने बात करना बंद कर दी, कट्टी कर लिया आपस में। बताइए। और सही जवाब ये रहा, when his parents called them both to the city, जब उन दोनों को ऑदर के माँ बाप ने शहर बुला लिया कि चलो शहर आ जाओ, तैयारी हो गई है। Twelfth, where did the author go to study in the city? शहर में ऑदर आखिर कहाँ पढ़ते थे? English school in motor bus, एक बस में बैठ के english स्कूल जाते थे, मतलब जहाँ पे अंग्रेजी पढ़ाई जाती है वो English medium school. B, by walking down to nearby school, के बगल में स्कूल था, चले जाते थे पैदल। सी, एक हिंदी स्कूल यानी हिंदी मीडियम स्कूल। या डी, कहीं नहीं, <laughs> ऑनलाइन तो पढ़ते नहीं होंगे उस समय, तो डी आप देख लो अपने हिसाब से। बताइए। चलिए, तो सही जवाब है English school in motor bus. तो इस तरीके से कभी बस में बैठ के वो एक बड़े से अंग्रेजों वाले स्कूल, यानी अंग्रेजी जहाँ पे पढ़ाई जाती है, ऐसे स्कूल में जाते थे। ऑफ कोर्स दादी को तकलीफ होगी, क्या तकलीफ होती थी बताइए। What made the grandmother unhappy about the author's new English school? तो इस, इस english स्कूल से दादी को क्या तकलीफ थी? पहली ये फैक्ट, ये बात कि वो होमवर्क में, पढ़ाई में हेल्प नहीं कर सकती अपने पोते की। दूसरा, क्योंकि वो शहर में थे, ये तकलीफ थी। तीसरा, दादी को english नहीं आती थी, ये तकलीफ थी। चौथा, क्योंकि दादी को english नहीं आती थी, वो मदद नहीं कर पा रही थी, ये तकलीफ थी। बताइए तकलीफ क्या थी आखिर?
तो भाई समझ गए ना कहाँ दिक्कत आ रही है, ऑप्शन डी। अब आप बोलोगे अरे सर क्या बात कर दिया आपने, क्या बात कर दी सर, सही तो ये भी लग रहा है, सही तो ये भी लग रहा है, तो ए और सी दोनों सही लग रहे हैं, तो आपने ये क्यों लिखा? तो भाई देखो, मैं जानता हूँ बहुत लोगों के मन में ये सवाल आया होगा कि ये दोनों यहाँ तक तो सेम है, तो भाई देखो ये लिखा है पूरा, ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आधा है, हेल्प नहीं कर पाती थी और समझ में नहीं आती थी। इस सेंटेंस ने क्या करा, पूरा बता दिया। इसको मैं लिख सकता था बोथ ए एंड सी, तो एक तरह से ये बोथ ए एंड सी तो है, क्योंकि दादी को english नहीं आती थी, वो मदद नहीं कर पा रही थी। तो जब एक आंसर आपको पूरा ज्ञान दे रहा है, पूरा लॉजिक बता रहा है, तो यार उसको प्रेफर करो ना, आप कुछ और क्यों प्रेफर करोगे? तो हमने किसको प्रेफर किया, ऑप्शन डी, क्योंकि वो ए और सी दोनों की बात को कह रहा है। इसको मैं बोथ ए एंड सी भी बोल सकता हूँ, examiner both A and C भी बोल सकता है। Why didn't the grandmother like music? दादी को यार म्यूजिक पसंद क्यों नहीं था? पहला, उनके हिसाब से जो म्यूजिक है वो हार्लट्स और बैगर्स की मोनोपोली थी, मतलब सिर्फ जो, अ, नाचने गाने वाली औरतें होती हैं, बोलना अच्छा नहीं लग रहा पर जो आप कह सकते हो एक टिपिकल एक वर्ड होता है ना, नाचने वाली या, अ, नचनिया जैसा कुछ वर्ड्स होते हैं, थोड़े गंदे वर्ड्स हैं पर ऐसे वर्ड्स होते हैं, इससे और गंदे भी हो सकते हैं, मैं बोल नहीं रहा। उनके लिए उनकी मोनोपोली थी, उन्हीं का काम है गाना, और बैगर्स मतलब भिखारी, तो दादी के हिसाब से ये भिखारियों वाला काम है गाना, क्या ये रीज़न था? दूसरा, दादी को सिर्फ भजन पसंद थे, ये सब चीज़ें पसंद नहीं थी। तीसरा, उनको सिर्फ ट्रेडिशनल फोक म्यूज़िक पसंद था, जो हमारा ट्रेडिशनल म्यूज़िक होता है लाइक पंजाबी में, या उनकी जो भी लोक भाषा है, लोक संगीत जो हमारा होता है हमारी टिपिकल हमारी भाषा में, उनको वो पसंद था। या फिर वो ये मानती थी कि इससे बच्चा पढ़ाई से डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। बताइए जी, 10 सेकेंड आपके स्टार्ट। चलिए जी, बहुत खूब, आपने सही जवाब दिया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ। ये रहा, अकॉर्डिंग टू हर वो मोनोपोली थी हार्लेट्स की एंड बैगर्स की। बैगर ये रहा, हार्लेट्स का एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ। आपने अगर एक विलन मूवी में सुना है आवारी मैं गाना, और अगर आपने अमिताभ जी की मूवी देखी हो मुकद्दर का सिकंदर, उसमें गाना था सलाम इश्क मेरी जान, रेखा जी का। तो ये इस टाइप के जो गाने गाने वाली, अ, औरतें या लड़कियां होती हैं, दिल बहना ले के लिए जो गाती हैं लोगों के, उनको हम कह सकते हैं। वैसे गंदे वर्ड्स में बोल नहीं सकता। चलिए भाई, 15, how did the grandmother spend her time in the city? शहर में आखिर दादी टाइम पास कैसे करती थी? व्हाट्सएप उस समय चलता नहीं था, दादियां व्हाट्सएप चलाती नहीं थी, उधर पढ़ाई में बिजी थे, तो भाई साहब कैसे टाइम पास होता था? डॉग्स को खाना खिला के, स्क्रिप्चर्स पढ़ के, स्पिनिंग द व्हील चरखा चला के, या पड़ोसियों से पंचायत करके। बताइए।
तो सही जवाब स्पिनिंग द व्हील। भाई साहब दादी ऐसे बैठ के चरखा चलाती थी। स्क्रिप्चर्स इसलिए नहीं पढ़ती थी कि यार मंदिर वगैरह वहाँ पे था नहीं, घर में क्या पढ़ो, मैं आपको समझा देता हूँ। ये देखो, स्क्रिप्चर्स पढ़ती नहीं थी। डॉग्स वो इसलिए नहीं कि गांव के कुत्तों की आदत थी, बाहर निकलती भी थी, यहाँ तो उतना निकलना नहीं होता। पड़ोसियों से उस समय उन्होंने बात करना शुरू नहीं की थी जब नए नए ये लोग शहर में आए थे। बाद में ऑफकोर्स आगे मैं आपको बताऊंगा। Spinning the wheel is the correct answer. आगे मैं आपको कहानी में बताऊंगा, बाद में हुआ था ये चीज़। How did the grandmother spend her afternoon every day? तो किस तरीके से वो अपना दोपहर को बताया करती थी रोज। अच्छा, अगर आपको ये डाउट है कि सर ये एवरी डे ऐसा होगा या बिना स्पेस का होगा, क्योंकि बिना स्पेस वाला एवरी डे भी होता है, तो आप बिल्कुल मेरा एक थर्टी सेकंड से भी कम का शॉर्ट है जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको देख लेना, आपको क्लियर हो जाएगा कि एवरी डे या एवरी डे क्या होता है। बहरहाल, तो वो कैसे अपना टाइम पास करती थी? बहुत सारी चिड़ियाओं को खाना खिला के, एक झपकी लेके सो के, ऑदर की माँ से बात करके, मतलब सास बहू पंचायत करती थी, या फिर मंदिर जाके दोपहर में। बताइए जवाब। और सही जवाब है ये, आहा, सैकड़ों, एक सैकड़ा मतलब होता है हंड्रेड, सैकड़ों चिड़ियाओं को दादी हमारी खाना खिलाती थी इस तरीके से। आहा, प्यारी प्यारी हमारी चिड़िया खाना खाती थी और इससे ही उनका टाइम पास होता था। तो नेकी भाई, खाली बैठे क्या किया जाए, नेकी की जाए। What happened when the author moved abroad to study for five years? क्या हुआ जब ऑथर ने मूव किया, मतलब ऑथर चले गए पाँच साल बाहर पढ़ने को, तो किस तरीके से दादी ने उनको बाय बोला? सबसे पहला, शांति से उनके माथे पे किस किया। दूसरा, कोई उनसे मिलने ही नहीं आया था। तीसरा, दादी गांव चली गई, मेरा पोता नहीं रहेगा तो मैं भी नहीं रहूंगी शहर में। या फिर माँ बाप भी जो ऑथर के थे वो विदेश चले गए दादी को शहर छोड़ के। बताइए। और सही जवाब आप सबको पहले ही पता था, ए, जो दादी है उन्होंने बड़ा प्यार से अपने पोते को चुपचाप माथे पे किस किया, कुछ बोला नहीं, रोई नहीं कि यार तुम जा रहे हो कैसे मेरा वक्त कटेगा, कुछ नहीं, बस प्रार्थना करती गई और चुपचाप से माथे पे किस करके बाय कर दिया। What change came in the author's grand grandmother's evening schedule when the author came back to India? तो ये वो बात है जब उनको शहर में आए काफ़ी वक्त हो गया, इससे पहले जब स्पिनिंग द व्हील मैंने आपसे पूछा था तब दादी नई नई आई थी। अब क्या हुआ, अब काफ़ी वक्त हो चुका है, ऑदर पाँच साल विदेश रह के आए हैं। अब दादी के शाम के शेड्यूल में क्या चेंज आया, अब वो क्या करती थी? तो पहला, वो पड़ोसिन जो पड़ोस की औरतें हैं उनको बुलाती थी। दूसरा, वो वॉक करने जाती थी। तीसरा, जल्दी सो जाती थी। और चौथा, वो ऑदर के माँ बाप से पंचायत करती थी, अपने बेटे और बहू से बात करती थी। बताइए। तो अगर आप ये कह रहे हैं कि वो पंचायत करती थी तो माफ़ कीजिएगा, वो पंचायती तो नहीं थी। ऑप्शन ए, कुछ नहीं, मोहल्ले वाली औरतों को बुलाती थी, ढोलक लेती थी और भजन गाना शुरू। ठीक है, मेरी कुटिया के भाग आज खेल जाएंगे, हाँ, सदगुरु आएंगे, ऐसा कुछ भजन वो गाती होंगी। चलिए जो उन्नीसवां, what happened when the grandmother didn't pray for the first time. ये कब हुआ था, इसका मतलब समझना, इसका मतलब ये नहीं है कि क्या हुआ जब दादी ने प्रेयर नहीं की, इसका मतलब है ऐसा क्या हुआ था जब दादी ने पहली बार ऐसा हुआ कि उन्होंने प्रार्थना नहीं की, तो कारण क्या था। पहला, वो बीमार हो गई थी। दूसरा, ये उन्होंने अपना रूटीन बना लिया कि आज से प्रार्थना बंद। तीसरा, उन्होंने एक ब्रेक लिया और वो गांव चली गई, यार गांव घूमने जा रही हूँ, मैं नहीं कर रही प्रार्थना। और चौथा, इनमें से कुछ भी नहीं हुआ था। बताइए। और सही जवाब, वो बीमार हो गई थी। अब इतनी बीमार हो गई थी कि प्रार्थना भी उन्होंने उस समय नहीं की थी। बिस्तर पे मन में कर ली हो तो बात अलग है प्रार्थना। Twentieth, how did the grandmother react to her illness. जब वो बीमार पड़ी तो उनका रिएक्शन क्या था अपनी बीमारी को लेके? पहला, उन्होंने ये कहा कि मेरा अंत आ गया है, मेरा वक्त आ गया, <laughs> टिकट कट गई। बी, उन्होंने अपनी हेल्थ को इग्नोर मारा कि ठीक है बीमार तो होते रहते हैं, इस उम्र में नहीं होंगे तो कब होंगे। सी, उन्होंने अपनी चिंता करी, केयर करी अपनी। और डी, उनको अस्पताल में भर्ती कर दिया गया। बताइए आंसर। और सही जवाब है, उन्होंने ये कहा कि मेरा अंत आ गया है, वक्त आ गया है अलविदा करने का। तो ये सही आंसर है। वो काय कुंवर बेचैन जी कह के गए ना, शाम ढले हर पंछी को घर जाना पड़ता है, कौन खुशी से मरता है, मर जाना पड़ता है। तो बस दादी ये जानती थी यार जाना तो पड़ेगा, तो उन्होंने कह दिया अब तो वक्त आ गया। अच्छा, तो उन्होंने तब क्या किया, मतलब जब उनकी एक आखिरी वक्त आ गया था कि यार अब तो जाना ही है। मैंने कहा ना, जाना पड़ता है, कौन खुशी से मरता है, मर जाना पड़ता है। तो उन्होंने क्या किया, सबसे बैठ के बातें की। ठीक है, होता है ना कि एक आखिरी वक्त में आप चाहते हो अपनों से, जिनके बीच हम जिए, उनसे कुछ बात करें। तो क्या उन्होंने बात की? क्या वो सबके बारे में चिंतित थी, मेरे बिना क्या होगा? ये ये बड़ी समस्या होती है लोगों में कि मेरे बिना क्या होगा। तीसरा, वो चुपचाप खामोशी से प्रे कर रही थी, माला जप रही थी। टेलिंग द बीट्स मतलब माला जपना। आपने कभी तो अगर माला जपी हो तो आपको पता होगा 108 दाने होते हैं, उसको हम जपते हैं एक नाम लेते हुए कि वाहे गुरु वाहे गुरु या फिर ओम नमः शिवाय, ऐसा कुछ करते हुए आप माला जपते हो, उसकी बात हो रही है। और तीसरा, मंदिर चली गई, तो अब बीमार है तो यार मंदिर तो जाएंगे नहीं, तो आप सब समझदार हो, ये ऑप्शन तो है नहीं। अब इन तीन में से कौन सा ऑप्शन है ये बताने के 10 सेकेंड स्टार्ट। चलिए, तो बिल्कुल सही आंसर है। चुपचाप बैठ के उन्होंने प्रेयर की और माला जपने लगी। घर वालों से बात नहीं की, उनको पता था यार अंत आ गया है अब। How did grandmother died, कैसे उनकी डेथ हुई? पहला, माला जपते हुए। दूसरा, अस्पताल में। तीसरा, सोते सोते। होता है ना कि सोए थे और उठे ही नहीं, है ना, किसी ने कहा था ये, अब कि हम सोए तो सोते ही रह जाएंगे। तो क्या ऐसा उनके साथ हुआ कि सोई और सोते ही रह गई, या इनमें से कुछ नहीं? बताइए। चलिए जी, हाँ याद आ गया, वो किसी ने कहा था कि हम, हाँ, हमें चाहने वाले रोते ही रह जाएंगे, हम अगर सोए तो सोते ही रह जाएंगे। तो ऑप्शन सी अगर आप सोच रहे हो सही है, that is wrong. The correct answer is माला जपते हुए और बिस्तर पे लेटे हुए। अस्पताल जाने का मौका नहीं मिला और सोते हुए भी नहीं सोई और भी कुछ करते हुए नहीं सोई, बस माला जपते जपते हाथ थम गए, माला गिर गई, आंखें हमेशा के लिए बंद हो गई और ये पोर्ट्रेट चैप्टर बन के हमारे बीच में रह गया। तेईसवा, how did the sparrows express their sorrow at the end of their grandmother, at the death of their grandmother? तो जब दादी की डेथ हो गई तो जो चिड़िया है जिसको वो हर दोपहर में खिलाया करती थी, दादी की ज़िंदगी का, दादी के शहर में जब ज़िंदगी थी उसका सबसे जो उनका हैप्पी पीरियड था, सबसे खुशी वाला जो लम्हा था, लम्हे थे जो, वो लम्हे यही थे दोपहर में जब वो चिड़ियाओं को खिलाया करती थी। अब <laughs> चिड़ियाओं ने क्या रिएक्शन दिया, कैसे वो दुख जाहिर किया अपना, बताइए। पहला, वो उस दिन आई नहीं, उनको इंट्यूशन हो गया था कि दादी गई। वो आई और चुपचाप वेरंडा में, वेरंडा मतलब आंगन में बैठ गई। तीसरा, नॉर्मली खाली उन्होंने ब्रेड, ब्रेड मतलब वही रोटी के टुकड़े। और चौथा, उन्होंने बहुत ज़्यादा चहचहाहट की, जो होती है आवाज़ चहचहाने की, ची ची ची, वो की। बताइए।
तो बिल्कुल यार, किसी की डेथ होती है तो हम इंसान भी इतना चिल्लाते हैं, तो चिड़ियाओं ने भी कुछ चिल्लाया होगा जैसी अभी आपको आवाज़ आ रही है वैसे। तो अगर आप ये ऑप्शन सोच रहे हो तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही नहीं है। The correct answer is this one. चुपचाप आई, खामोशी से आंगन में बैठ गई। इस तरीके से एक वाइब्रेशन होता है। आपको पता है पंछियों में एक बहुत अच्छा सेंस होता है, तो पंछी समझ गए थे कि यार कुछ तो गड़बड़ हुई है, हमें खिलाने वाली अब इस दुनिया में नहीं रही, उनके भी तोते उड़ गए, मतलब चली गई, प्राण पखेरु उड़ गए हैं। चलिए जी, what happened when they took the grandmother's corpse away. Corpse मतलब बोलते हैं डेड बॉडी को, इंसान की डेड बॉडी को बोलते हैं कॉप्स, जानवर की डेड बॉडी को बोलते हैं carcass, C A R C A double S, carcass. तो जब दादी की डेड बॉडी को ले जाया गया तो हुआ क्या? पहला, पड़ोसी आए अपना दुख व्यक्त करने, शोक प्रकट करने होता है ना, राम राम करने। और दूसरा, वो सब लोग रोए उनके रूम में बैठ के कि चली गई चली गई टाइप। पंछी खामोशी से उड़ के दूर चले गए या कुछ भी नहीं हुआ, बताइए। और सही जवाब आपके सामने हर बार की तरह है, बर्ड्स फ्लू अवे क्वाइटली। खामोशी से जो पंछी हैं वो उड़ गए। पहले प्राण पखेरु उड़े और अब रोज आने वाली चिड़िया हमेशा के लिए उड़ गई। How do you feel about the character of the grandmother in the chapter? इस चैप्टर में हमने जो पढ़ा वो दादी का कैरेक्टर आपको कैसा लगता है, कैसी होंगी दादी? इमोशनल और लविंग, प्यार करने वाली, भावनाओं से भरी हुई, बहुत ही स्ट्रांग, सेल्फलेस, अपने बारे में न सोचने वाली, या फिर ये सब, बताइए जी। और सही जवाब है कि इन चारों में से आपको दादी कैसी लगी? इमोशनल लगी, स्ट्रांग लगी, सेल्फलेस लगी या ऑल ऑफ द अबव, ये सब लगी। सही जवाब है वो दादी स्ट्रांग थी। क्यों स्ट्रांग थी यार मैं बताता हूँ। कितना भी दुख हो उनकी मुस्कुराहट नहीं गई। जब वो डेथ बेड पे थी, डेथ बेड पे होने का मतलब होता है आपको पता है कि आपके जीवन का अंत आ गया। उसके बाद भी है ना उन्होंने अपने चॉइस खुद ली। परिवार वाले कह रहे थे डॉक्टर को बुला दे, बात कर लो हमसे, कुछ नहीं, उनकी अपनी चॉइस थी कि वो खामोशी से इस दुनिया से जाएंगी प्रार्थना करते हुए, और वो गई। जब ऑदर जा रहे थे वो रोई नहीं, उन्होंने चुपचाप माथा चूमा और जाने दिया। जब उनको टाइम पास करना था तो उन्होंने दूसरों पे डिपेंड नहीं हुई कि पंचायत करूंगी, मंदिर जाऊंगी, कुछ नहीं, मुझे लेके जाओ, चुपचाप स्पिन करने लगी व्हील को, चरखा चलाया। वो हमेशा खुद पे डिपेंड रही, कभी मौका नहीं दिया कि कोई उन पे ये कह पाए कि यार ये हम पे डिपेंड है। इसीलिए दादी स्ट्रांग थी। बनो स्ट्रांग, ऐसे हम भी बनेंगे। Where was the author's grandmother's portrait placed? Grandfather sorry.
तो ऑदर के दादा का पोर्ट्रेट कहाँ पर था? एक शेल्फ में। शेल्फ का मतलब होता है आला, जारा, आला बोलते हैं वैसे हिंदी में। Hung over the mantel piece, एक मेंटल पीस पे लटका हुआ था। मेंटल पीस क्या होता है मैं बता दूंगा आपको। मेंटल पीस के ऊपर था या फिर टेबल के ऊपर था? यार टेबल के ऊपर तो बाय गॉड नहीं होगा, आप खुद जानते हो। इन तीनों में से बताइए। स्टार्ट। मेंटल पीस का मीनिंग मैं आपको फिर भी बताऊंगा अगर आपके आंसर में नहीं हुआ तो भी। स्टार्ट। और सही जवाब <laughs> मेंटल पीस का मीनिंग बताने वाला ही है। एक मेंटल पीस से लटका हुआ, उसके ऊपर था, हंग अबव लटका हुआ था ऊपर मेंटल पीस के। मेंटल पीस बोलते हैं इस एरिया को जहां चिमनी जलती है, आग जलती है, उसके ऊपर का ये जो एरिया होता है इसको बोलते हैं मेंटल पीस। इसके ऊपर कहीं पे ये तस्वीर दादाजी की हमारे, मतलब मेरे नहीं, ऑदर के लटकी हुई थी। Did the author bother to learn the morning prayers that his grandmother recited? तो दादी रोज कुछ प्रेयर्स गाती थी, जो होता है प्रात वेले जब बच्चे को तैयार कर रही हैं सुबह, तो कुछ प्रेयर वो गाती होंगी। तो क्या ऑदर ने कोशिश की उनको याद करने की? हाँ। दूसरा है सुना बट कोशिश नहीं की याद करने की। तीसरा याद कर ही नहीं पाए। चौथा कोशिश ही नहीं की। बताइए जी जवाब। और सही जवाब सुना बट याद करने की कोशिश नहीं की। तो दादी पोतों में प्यार तो था, दादी रोज ऐसे प्रेयर करती थी तैयार करते करते बच्चे को, उन्होंने कोशिश ही नहीं की, यार कौन याद करेगा, रहने दो। अट्ठाईसवां, When was their common link of friendship, link of friendship snapped? कब ऐसा हुआ कि जो एक कॉमन लिंक थी दोस्ती की, वो दोस्ती यार कहीं टूट सी गई, ऐसा क्या हुआ आखिर बताइए। पहला, जब वो ऑदर हमारे कॉलेज गए। दूसरा, ये पहला है। दूसरा है कि जब वो यूनिवर्सिटी में गए तब उन्हें अलग-अलग कमरा दिया गया, ऑदर का कमरा हो गया अलग। तीसरा, जब ऑदर काम करने लगे, चार पैसे कमाने लग गए। डी, जब वो विदेश चले गए। बताइए। चलिए, और सही जवाब है जब ऑदर यूनिवर्सिटी में एडमिट हुए, महाविद्यालय गए, अलग-अलग कमरे उनको दिए गए दोनों को, तो तो बात ही ख़त्म हो गई। कमरा ही एक ज़रिया था बात का, अब कमरे अलग हो गए तो यार वैसे ही बातचीत ख़त्म हो गई। सेकेंड लास्ट, ऑदर की दादी का क्या रिएक्शन था जब ऑदर विदेश जा रहे थे? वो खुश थी, वो दुखी थी, सेंटिमेंटल नहीं थी, कोई इमोशन नहीं था, यहाँ इमोशनल थी बहुत ज़्यादा। बताइए।
और सही जवाब है नॉट इवन सेंटिमेंटल। अबे कोई इमोशन नहीं था, दादी तो दादी है, नॉर्मल एकदम। अच्छा दादी से याद आया, ये सब कुछ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इमेजेस के साथ सब फ्री में मैंने आपको दे रखा है पीडीएफ के फॉर्म में, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बढ़ते हैं हमारे आखिरी एमसीक्यू की तरफ। उससे पहले एक बात कहूँगा यार, मेहनत बहुत लगती है, यहाँ तक देख रहे हो, कंटेंट आपको पसंद आ रहा है तो यार एक लाइक कर देना और दोस्तों के साथ बाय गॉड आप ज़रा शेयर भी कर ही देना, ठीक है। अब इतनी मेहनत लगती है तो यार थोड़ा सा आप कंट्रीब्यूशन कर दो, लाइक और शेयर कर दो ताकि और जल्दी और ज़्यादा वीडियोस हम आप तक लेकर आएँ। आखिरी सवाल, what was her reaction when he came back after 5 years? 5 साल के बाद जब ऑथर आए तो दादी का क्या रिएक्शन था? पहला तो ओवरवेल्म्ड, बहुत खुश थी। दूसरा अपनी, अ, बाहों में ऑथर को पकड़ा उन्होंने और वही प्रार्थना करने लगी कुछ। प्रार्थना करते करते ही बाहों में, बाहों में मतलब बेसिकली गले मिलना, जैसे एक दादी अपने पोते से मिलती है वैसा। क्या बाहों से फिर बॉलीवुड याद आता है बंदों को। हैप्पी थी या इमोशनल थी, बताइए जी, स्टार्ट। चलिए, तो सही जवाब है कि दादी गले मिली प्रार्थना करते हुए। तो बताइए, आई होप आपको भाई साहब मज़ा आ गया होगा चैप्टर में। आया तो यार लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कौन सा चाहोगे अगला चैप्टर। धन्यवाद।